उजयन से हैं सुरेश पर्मार जी स्वागत है आपका जी नमस्कार नमस्कार सर प्रश्न करिए प्रश्न मेडम हरिया है मेरे दिक्कत आ रहे ही मेरे को ठेक नहीं हो रहा है एज कितनी है सर कोटिफाइब हरनिया जी हरनिया अगर अभी शुरू हुआ है कम है बीमारी तो अच्छा हो सकता है अगर ज्यादा हो गया तो फिर उसका ऑप्रेशन कराना पड़ेगा अगर इप्तिदाई पोजिशन में किसी को हरनिया हो तो धनिया सॉफ और अलसी धनिया सॉफ और अलसी का सो सो गिराम खरीदे एक चमक भर के खाएं और एक चुटकी नमख जैतूल पानी में मिला गया और इस पानी से खाएं दिन में दो बार ले सकते हैं अगर मामूली सा है तो इसको फाइदा होना मुंकिन है बंजु जी से बात कर लेते हैं स्वागत है मापका जी नमस्कार माइम लिट अश्राइम है एप आई हलो जी इंव आ हांद आपका इन्टान से बात करनी है इंग जी मैं आजीर हुँ बता ये क्या सवाल है यह बात कर रहा हूं जाहिन स्वागत आपका कि है हम सहाब से बात करनी जा है आपकी बात हकीम हाब से ओरी है मैम इव अधरe आधर ₌त जी मैं आप दे आप कंपण न क्यूँ आपको में टीवी से मत सुनिय देखिए से बात कीजिए टीवी से मत सुनिये देर में जवाब देंगी आप पहले आप अपनी बात पुरी कर लिजे बोलिए निदन जी मैं मंगाई थी आपके कंपणी से बोल किया मंगाई थी मिरा ठीक है तो उसको मैं आज 10 दिन हो गया ले रही हूं और ये मेरा ना कुछ तो फारत हलका फुलका है उतना तो नहीं है मैं अचे द्यक्तर की वीदावाई ले रही हूं मेरे पैर में दर्ब है और मेरा एमसी पहले नहीं आता था लेकिन आज मेरा हो गया है एक साल से बंद था मेरा कभी होता नहीं था मेरा तो उसी के बारे में मैं पूछने कायती थी कि कोई तो इसके तावा के काड़ तो नहीं हाकीम साहथ की इसलिए में बात करना है एज कितनी है आपकी एज उम्र कितनी है मेरा 47 साल है ओम्र ठीक है और बेट है सेवंट इसीट से है मेरा ठीक है ना अच्छा देखिए यह सिस्टम को दुरूस करता है गौंसिया आपने लिया है फा ही फाइदा है तो कि आप कह सके कि हम मुझे कुछ फाइदा है इतना ही फाइदा काफी है और यह क्योंकि हमारे शरीर के सिस्टम को अच्छा करता है तो वो जो सिस्टम खराब था आपका एमसी का उस उसको भी उसने दुरूस कर दिया तो फिर भी आप अपने गायनिक से आपके उमर को फाइब नही है इसके बंद होने की तो को रुका हुआ था इसको भी खोल दिया और आपके शरीर पर तैजी से काम कर रहा है यह जो आपके पास hatishram यह अपने ख़तम होने से पहले आपके दद को खतब करने कि सिलाई रखता है जितना भी आपके पास गोंजिया है उसे इस्तमाल करें आदा आदा गिराम की सूरत में और आप इसको उसे फाइदा उठा सकते हैं बिलकुल तो मैम देखिए अभी सिफ दस दिन हुए हैं और आपका कहना है कि आपको हलका फुलका अराम मिल रहा है तो इसका मतलब कि आने वाले कुछ दिनों में आ बहुत ज्यादा अराम मिलने वाला है और साथ ही भी बताना चाहूंगी कि हकीम साब हमेशा बोलते हैं कि अगर आपका दर्द बढ़ जाता है तो आपको घबराने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप सहीम के साथ इंतजार के साथ गौनसियत इस्तमाल कीजिए को कोई भी चानल को सब्सक्राइब करना है जहां पर एक रोप के लिए नुस्के देख सकते हैं बार बार समझ सकते हैं अगले कॉलर है हमारे साथ लाल चन जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार सर कहां से बात कर रहे हैं आपका सवाल जी जी बताईए एक तो मेरा है जी हाट के दो बार उपरेशन हो चुका है मेरा जी अजाव मेरे अब कस्टोल फोड़ा बढ़ा हुआ है और भीपी की भी आई रहता है आपके उमर कितनी है उमर मेरी है जी 57 ठीक है सर जी स्क्षाति मेरी मेरी मेर मेरी बार्स के दिए प्रकातियो उप्र के लमलता है किद्टे दिन से ले रहे है? गॉन्सिया वो नहीं जी, देने नहीं रहे है आप सींग कीए है कल से शुरू करें जा आधा है अधा फॉथ दावा हमारी थिक है आ लाधी के गॉन्सिया आ गया है इसको पादर बना ले और आदा दा गिराम दो बार खाये पानी से दे और वजन भी कम करना हो तो एक चुटकी खाने का सोड़ा और एक चुटकी नमक जैतुन पानी में मिलाकर इस पानी से दे गौन से या तो वजन कम होने के साथ उनके जोडों का दर्द भी या कहीं भी दर्द हो उसका ठीक होना मुम्किन है तो दिल ऑप्रेशन और हाट ब्लॉ की जो यह सब इस उमर में होने लगता है जहां पर आप और हम हैं इसमें खुन गाड़ा होने लगता है और वो खुन की पर चर्बी हमारे दिल की रगों में जमने लगती है और जब जमने लगती है तो फिर दिल को परिशानी होती है खुन फैकने में तो इससे हम अच्छे सकते हैं हमेशा दो दो बार operation हुआ है एक नुस्का जो मैंने अभी बताया आपकी पत्नी के लिए वही नुस्का एक चुटकी नमक जैतुन एक चुटकी खाने का सोडा पानी मिलाकर तिन में एक बार या दो बार लेना शुरू कर दे अगर आपने यह लेना शुरू किया तो फिर एसर लेने वालां को फिर दुवारा से वह परिशानी नहीं होती जो इसकी वज़े से बार-बार ऑपरेट कराना पड़ता है खुन की चरबी को भी काटता है और कॉलिस्टॉल को ब्रट प्रेशर को सबको ने अंत्रित रखने की ताकत है राजस्तान से हैं उस्मान जी हमारे साथ लेकिन उससे पहले आप सभी को बताना चाहूंगी दर्श को कि आप लोग हर एक चीज की जानकारी जरूर प्राप्त कर लिजे क्योंकि नकल्चियों की भरमार मार्किट में हो चुकी है गौन सिया से लेकर वो तमाम नमक वो तमाम सिर्के जो हकीम सहाब आप लो लिया तो उसका साइड इफेक्ट आपको हो सकता है तो नकल्चियों से सावधान रहीएगा ऑनलाइन भी प्रोजेक्ट नकली मिल रही है तो कोई भी क्वेरी करनी हूँ अगर आपको तो आप हेल्प लाइन नमबर पे तुरंट कॉन्टाक कीजेगा चलिए उसमान जी से ब पहले सर टीवी का वॉल्यूम कम कीजेए नमस्कार सर टीवी का वॉल्यूम फ्लीज कम कीजे सर जी जी सवाल कर लिजे सब्सक्राइब आपने बोला जी जी क्या सुन रहता है मेरी माता जी है उनके सिर और सनों के अंदर सुन रहती है मेडम सर में ची किती है जी उम्र कितनी है उनकी सरीज बता दीजे उनकी एज है मेडम 56 एज ठीक है सर तो दीखे ऐसे बैठें आप समझ लीजे और ने सिका दीजे ऐसे बैठें और ये कान ये बॉंडे से लगा रहा है ऐसे नहीं लगे तब भी कोशिश कर रहें ये एक सरसाइज है ये फीजियो थेरेपी कहलाती है ये तीन मिनिट रोजाना करना है एक साथ नहीं कर पाएंगे तो एक एक मिनिट करके पूरे दिन में तीन मिनिट ही तो करना है ये जरूर करवा है और एक ये ये थोड़ी यहां से पकड़ें अपनी और इसे ऐसे मोड़ देंगी मैना इत्ती मोड़ी कि मैरी थोड़ी यहां तक आ गई हम ऐसे है और प्र ऐसे. यह आप तीन मिनिट यह भी करें, शे मिनिट यह एक्सरसाइज, बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, जो आपकी मम्मी को परिशानी है. और एक आता है, गौन सियाह, सियाह मतलब काला, यह असली लेना शर्त है, क्योंकि नकली बेहिसाब मिलता है, गौन सियाह खरीद ले असली, और आधा गिराम सुबा नाश्ते के बाद, आधा गिराम शाम को खाने के बाद, दूद या पानी से देना शुरू कर दे, आपकी मम्मी को फाइदा होना मुम्मिन है. बात कर लिते हैं नीलम जी से, स्वागत है मैम आपका? कहां से बात कर रही है मैम? मैं तुस्टे कर रहे हैं आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल है जी, हडियों के बारे में बत्थ करना, रख टरना, मेरी हडियों सुमभडी बदैर की अच्छा क्या कहा है डॉप्टर ने हडियों में क्या हो रहा है? आपको। टीकी, टीकी, मैं समझी रहाएं पाइजिजू खाया? क्या फायदा हुआ आपको? तक खाते रहें आदा गिराम सुबह, आदा गिराम शाम यह हड्डियों की खुराक है और इसको छोड़े नहीं पहली दफा में आपको कम फाइदा है कोई बात नहीं दूसरी दफा में आप शुरू करेंगे तो और तेजी से फाइदा होगा और तीन-चार बार आपको यह ले पड़ेगा पूरे एक साल तक खाई है आपकी हड्डिया जितनी आपकी उमर है उसी की बराबर मजबूत हो सकती है बिहार से है शन्नु आलम जी स्वागत है आपका आम हैं जी सर किसके लिए मंगवाना है और उनको परिशानी क्या कुछ है अपने लिए मानाते हैं उम्र कितनी आपकी कमर से लेके पैर तकला जंजनाहर तलतला हाट रहता है हां हां एक्चली गाइस कफ़ियर रहता है एज बता दीजे अपनी चालिस वरब ठीक है सर जी अच्छा देखिए गाउन सिया से फाइदा होता है जो आपको रोग है उसमें सिलिब डिस में साइटिका में कुछनों के और जोडों के कहीं भी दर्द में तो ये दवा तो इसलिए है और इसको खाना होता है आदा आदा गिराम सुबे नाच्ते के बाद रात को खाने के बाद आदा गिराम लेकिन असली रेना जरूरी है ये बेहिसाब नकली है नकली मत ले लेना बारहा में कहता हूं सबसे कि ये वहीमानों ने नकली बना लिये हैं और नकली चीज़े उससे मिलती जुलती चीज़े देने लगे हैं और पेशेंट भोल सो सो गिराम लेकर इसका पॉटर बना ले एक चमज भर के खाएं इसमें आदा गिराम गॉंसिया मिलाकर और दूस से इस्तमाल किया करें दिन में दो बार खाने के बाद तो आपके सभी रोग अच्छे होना मुम्किन है